Drishti IAS के ऑडियो आर्टिकल प्रोग्राम में आपका स्वागत है। आज का आर्टिकल द हिन्दू में छपे लेख स्पेन ऑन एज तथा द गार्डियन में छपे लेख why do some Catalans want independence and what is Spain's view के सारांश पर आधारित है। इसमें टीम दृष्टि के इनपुट भी शामिल हैं। तो आइए लेख की शुरुआत करते हैं। स्पेन में संवैधानिक संकट। स्पेन यूरोप का एक प्रमुख देश है। यह अपनी प्राकृतिक सुंदरता, फुटबॉल क्लब्स और यहाँ के लोगों के फुटबॉल के प्रति जुनून और बुल फाइटिंग इत्यादि के कारण विश्व भर में जाना जाता है। बार्सिलोना उत्तर पूर्वी स्पेन में स्थित कैटालोनिया प्रांत की राजधानी है। यह वही बार्सिलोना है जो अपने फुटबॉल क्लब बार्सिलोना एफसी और यहाँ से खेलने वाले प्रसिद्ध खिलाड़ी लियोनल मेसी के कारण हमेशा चर्चा में रहता है। लेकिन पिछले कुछ दिनों से कैटालोनिया और बार्सिलोना किसी अन्य वजह से ही चर्चा में हैं। कैटालोनिया के चर्चा में आने की वजह है कैटालोनिया की प्रांतीय सरकार द्वारा स्पेन से अलग कैटालोनिया को एक स्वतंत्र राष्ट्र के रूप में स्थापित करने की दिशा में प्रयास करना। उनके इस प्रयास को कैटालोनिया की जनता का भी भारी समर्थन प्राप्त है। वर्तमान में कैटालोनिया में जिस तरह की राजनीतिक गतिविधियां चल रही हैं और जिस तरह से लोगों की भावनाओं का ज्वार उमड़ रहा है, इससे स्पेन के भविष्य पर एक प्रश्न चिन्ह लग गया है। बहरहाल, कैटालोनिया एक स्वतंत्र राष्ट्र बन सकेगा या वह स्पेन का अभिन्न हिस्सा बनकर रहेगा, इस सवाल का जवाब तो भविष्य के गर्भ में है। फिलहाल हम उन कारणों को जानने की कोशिश करते हैं जिन्होंने स्पेन में इस संवैधानिक संकट को उत्पन्न करने में योगदान दिया। इसके साथ ही हम कैटालोनिया की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि पर चर्चा करेंगे और साथ ही उन संभावनाओं पर भी जो कैटालोनिया की स्वतंत्रता से जुड़े हैं। आइए सबसे पहले शुरुआत करते हैं कैटालोनिया के इतिहास से। कैटालोनिया का इतिहास लगभग हजार वर्ष पुराना है। यह आइबेरियन प्रायद्वीप के उत्तर पूर्वी भाग में स्थित एक क्षेत्र है। आइबेरियन प्रायद्वीप वही क्षेत्र है जहां स्पेन और पुर्तगाल स्थित है। कैटालोनिया क्षेत्र के राजनीतिक इतिहास की शुरुआत बारहवीं सदी के आरंभ से मानी जा सकती है। तब से लेकर अठारहवीं सदी के आरंभ तक थोड़े बहुत समय अंतराल को छोड़कर यह क्षेत्र लगभग स्वतंत्र रहा। इस दौरान यहाँ कैटालोन संस्कृति का विकास हुआ, जिसकी अपनी एक विशिष्ट भाषा, रीति रिवाज और कायदे कानून थे। 1714 में स्पेन के राजा फिलिप पंचम ने कैटालोनिया को जीतकर स्पेन में मिला लिया। उसके बाद कैटालोनिया स्पेन का हिस्सा बनकर रहा। फिलिप ने कैटालोनिया की संसद, वहां के विश्वविद्यालय, वहां के राष्ट्रीय कार्यालय इत्यादि को बंद करवा दिया। कैटालोन लोगों पर कैटालोनी भाषा को हटाकर कस्टील भाषा यानी स्पेन की भाषा थोप दी गई।
कैटालोनिया पर स्पेनिश नियम कानून लादे गए। स्पेन की राजशाही के इन प्रयासों ने कैटालोन लोगों की भावनाओं को बेहद आहत किया। 1931 में जब स्पेन में द्वितीय गणराज्य की स्थापना हुई, तब कैटालोनिया को पर्याप्त स्वायत्तता दी गई। इसके अंतर्गत कैटालोनिया में एक प्रांतीय संसद, एक अपीलीय कोर्ट और एक प्रांतीय सरकार की स्थापना की गई। सरकार के प्रमुख को प्रेसिडेंट कहा गया। किंतु कैटालोनिया की यह स्वायत्तता ज्यादा दिनों तक नहीं चल सकी। उन्नीस सौ उनचालीस में स्पेन में फ्रांसिस्को फ्रैंको की तानाशाही स्थापित हो गई, जो 1975 तक चली। इस दौरान स्पेन के अन्य क्षेत्रों की भांति कैटालोनिया को भी कड़े केंद्रीय नियंत्रण में रखा गया और 1931 में कैटालोनिया को मिली स्वायत्तता पूरी तरह अर्थहीन हो गई। 1975 में फ्रैंको की मृत्यु के पश्चात उसकी तानाशाही खत्म हो गई और 1978 में स्पेन में एक नया संविधान लागू हुआ। इस संविधान के अनुसार स्पेन एक संवैधानिक राजतंत्र बना और इसके प्रांतों को स्वायत्तशासी समुदाय यानी ऑटोनोमस कम्युनिटी कहा गया। कैटालोनिया को भी स्पेन के एक स्वायत्तशासी समुदाय का दर्जा दिया गया। इन स्वायत्तशासी समुदायों को 1978 का स्पेन का संविधान कुछ सीमित स्वायत्तता की गारंटी प्रदान करता है। यह थी कैटालोनिया की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि। अब हम उन कारकों पर आते हैं जिन्होंने स्पेन में वर्तमान संकट को जन्म दिया है। इस संदर्भ में सबसे पहले राजनीतिक कारकों की चर्चा कर लेते हैं। 1978 में स्वायत्तशासी समुदाय का दर्जा मिलने के बाद अधिक स्वायत्तता के लिए कैटालोन लोगों की तरफ से लगातार मांग उठती रही। इन मांगों के फलस्वरूप 2006 में कैटालोनिया ऑटोनोमस कम्युनिटी और स्पेन की राष्ट्रीय सरकार के बीच एक समझौता हुआ। इस समय स्पेन में सोशलिस्ट वर्कर्स पार्टी की सरकार थी और लुइस ज़ापातेरो स्पेन के प्रधानमंत्री थे। इस समझौते के अंतर्गत कैटालोनिया को वित्तीय, हेल्थ केयर तथा शिक्षा के मामले में कुछ अतिरिक्त शक्तियां प्रदान की गईं। साथ ही कैटालोन लोगों की भावनाओं की तुष्टि के लिए कैटालोनिया को एक राष्ट्र की संज्ञा भी दी गई। किंतु इसका तात्पर्य यह नहीं था कि कैटालोनिया एक स्वतंत्र राष्ट्र बन गया। यह राजनीतिक रूप से स्पेन का ही अंग बना रहा। 2010 में स्पेन की कंजर्वेटिव विचारधारा वाली पीपल्स पार्टी ने न्यायालय में 2006 के इस समझौते को चुनौती दी। स्पेन के कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट ने संविधान की व्याख्या के क्रम में 2006 के समझौते की बहुत सी धाराओं को अवैध घोषित कर दिया और कहा कि इस समझौते के अंतर्गत कैटालोनिया को राष्ट्र कहे जाने का कोई कानूनी आधार नहीं है। कोर्ट के इस फैसले ने बहुत से कैटालोन लोगों की भावनाओं को आहत किया। 2006 में मिली स्वायत्तताओं के साथ वे स्पेन का एक क्षेत्रीय अंग बनकर रहने के लिए तैयार थे, किंतु कोर्ट के इस फैसले ने उनकी भावनाओं को अधिक भड़का दिया और स्वायत्तता की जगह कैटालोन लोग अब पूर्ण स्वतंत्रता की मांग करने लगे। उधर 2011 में स्पेन के राष्ट्रीय चुनावों में क्षेत्रीय अखंडता को अक्षुण्ण बनाए रखने के मुद्दे पर चुनाव लड़ने वाली पीपल्स पार्टी सत्ता में आई।
और मारियानो राजो स्पेन के प्रधानमंत्री बने। वे कैटालोनिया के स्पेन से अलग होने के विरोधी हैं। इधर कैटालोनिया के प्रांतीय चुनाव के बाद अलगाववादी पार्टियों का एक गठबंधन सत्ता में आया। ये पार्टियाँ कैटालोनिया की स्वतंत्रता के पक्षधर थीं। इस गठबंधन सरकार का प्रमुख अर्थात कैटालोनिया का प्रेसिडेंट कार्ल्स पुजमोंट को बनाया गया। पुजमोंट ने सत्ता में आते ही कैटालोनिया को स्पेन से स्वतंत्र करने के प्रयास शुरू कर दिए। आइए अब आर्थिक कारकों को देख लें। स्पेन में उत्पन्न हुए संवैधानिक संकट के लिए आर्थिक कारक भी कम महत्वपूर्ण नहीं थे। कैटालोनिया स्पेन का एक बहुत ही समृद्ध प्रांत है। स्पेन की कुल चार करोड़ चौसठ लाख जनसंख्या में लगभग चौहत्तर लाख जनसंख्या इसी प्रांत की है। यहाँ की प्रति व्यक्ति आय लगभग तीस हजार यूरो है, जो स्पेन की प्रति व्यक्ति आय लगभग चौबीस हजार यूरो से कहीं अधिक है। कैटालोनिया लंबे समय से स्पेन का प्रमुख औद्योगिक क्षेत्र रहा है। खासकर वस्त्र उद्योग के दृष्टिकोण से यह एक महत्वपूर्ण क्षेत्र है। पिछले कुछ समय से यह इलाका वित्त, सेवाओं तथा हाईटेक कंपनियों के प्रमुख गतिविधि के केंद्र के रूप में उभरा है। कैटालोनिया का स्पेन के जीडीपी में योगदान करीब 20 फीसदी है। विदेशी निवेश को आकर्षित करने में भी यह क्षेत्र काफी आगे रहा है। स्पेन में विदेशी निवेश का लगभग 21 फीसदी इसी क्षेत्र में आता है। यहाँ की रोजगार दर भी स्पेन के औसत रोजगार दर से अधिक है। कैटालोन लोगों का कहना है कि उनके क्षेत्र के संसाधनों को देश के दूसरे हिस्से में विकास के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। फलस्वरूप उन्हें अपनी आर्थिक समृद्धि का उतना फायदा नहीं मिल रहा जिनके वे हकदार हैं। उनका मानना है कि स्वतंत्र होने के पश्चात उनकी आर्थिक समृद्धि कैटालोनिया के विकास के काम आएगी। उनका कहना है कि स्वतंत्र होने के बाद उनकी आर्थिक शक्ति डेनमार्क, ऑस्ट्रिया या नॉर्वे जैसे देशों के बराबर हो जाएगी और वे अपनी क्षमता का और अधिक विस्तार कर सकेंगे। 2008 में आई आर्थिक मंदी के कारण यूरोप के कई देशों की भांति स्पेन की अर्थव्यवस्था भी चरमराने लगी। तब से इन अलगाववादी विचारों को और अधिक बल मिला। सांस्कृतिक कारक। कैटालोन लोगों का कहना है कि उनकी भाषा, संस्कृति, खान पान आदि स्पेन से अलग हैं। वर्तमान संदर्भ में उनका कहना है कि स्कूली शिक्षा प्रणाली में कैटालोन भाषा को पीछे धकेला जा रहा है। इस कारण कैटालोन लोगों में असंतोष है और वे स्पेन से अलग होना चाहते हैं। इनके अतिरिक्त भी कई अन्य कारक हैं जिन्होंने कैटालोन लोगों में असंतोष को उत्पन्न किया। उदाहरण स्वरूप 2010 में कैटालोनिया की संसद द्वारा वहाँ बुल फाइटिंग और सांडों को भालों से बीध कर मार डालने के खेल पर प्रतिबंध लगा दिया गया, लेकिन स्पेन के कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट ने अक्टूबर 2016 में इस प्रतिबंध को असंवैधानिक बताते हुए अवैध घोषित कर दिया। ऐसे ही अन्य कई कारक हैं जिससे कैटालोन लोगों को लगता है कि उनका मालिक स्पेन है, न कि वे स्वयं।
यदि हम अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं पर नजर डालें तो वो भी किसी न किसी रूप में कैटालोनिया की स्वतंत्रता की मांग से जुड़ी प्रतीत होती है। इन दिनों यूरोप और अमेरिका में एक नए तरह का क्षेत्रवाद उभर रहा है। इसका एक महत्वपूर्ण उदाहरण यूरोपीय संघ से ब्रिटेन का बाहर आ जाना है। ब्रिटेन को यह महसूस हुआ कि हमारे विकास का लाभ दूसरे देश उठा रहे हैं, जिसके कारण हमारी अर्थव्यवस्था पिछड़ती जा रही है। इसी कारण ब्रिटेन ने यूरोपीय संघ से बाहर जाने का निर्णय लिया। अमेरिका की अमेरिका फर्स्ट की नीति भी कमोबेश इसी प्रकार का दृष्टिकोण दर्शाती है। यह एक नई सोच है। इसके अनुसार अमेरिका अपनी समृद्धि में किसी गरीब और पिछड़े देश को हिस्सेदार नहीं बनाना चाहता। इन वैश्विक प्रवृत्तियों व घटनाओं में कैटालोन लोगों की स्वतंत्रता की मांग को प्रेरित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है। आइए अब हम कैटालोनिया की वर्तमान स्थिति की चर्चा करते हैं। 2015 में स्वतंत्रता के समर्थक पुजमोंट के कैटालोनिया के प्रेसिडेंट बनने के पश्चात स्वतंत्रता के लिए राजनीतिक गतिविधियां काफी बढ़ गई और कैटालोनिया की जनता ने भी इसका भरपूर समर्थन किया। अभी हाल ही में 6 सितंबर 2017 को कैटालोनिया की प्रांतीय सरकार ने एक आज्ञप्ति जारी कर यह घोषणा की कि 1 अक्टूबर को प्रांत में एक जनमत संग्रह इस मुद्दे पर कराया जाएगा कि कैटालोनिया को स्पेन से अलग होना चाहिए या नहीं। साथ ही यह भी कहा गया कि यदि जनमत संग्रह का परिणाम स्वतंत्रता के पक्ष में होगा तो 48 घंटों के भीतर कैटालोनिया स्वयं को स्वतंत्र घोषित कर देगा। उधर स्पेन के कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट ने संविधान का हवाला देते हुए 6 सितंबर की आज्ञप्ति को अवैध और निरस्त घोषित कर दिया। कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट के इस फैसले तथा स्पेन के प्रधानमंत्री मारियानो राजो के जनमत संग्रह रोकने के प्रयासों के बावजूद भी 1 अक्टूबर को कैटालोनिया में जनमत संग्रह कराया गया। जनमत संग्रह के दौरान सैकड़ों लोग घायल हुए। जनमत संग्रह के पश्चात कैटालोनिया के प्रेसिडेंट कार्ल्स पुजमोंट ने यह घोषणा की कि जितने लोगों ने मतदान किया है उसमें से 90 फीसदी से अधिक लोगों ने स्वतंत्रता का समर्थन किया है। पुजमोंट ने कहा कि अगले कुछ दिनों में स्वतंत्रता की घोषणा कर दी जाएगी, लेकिन इससे पहले स्पेन की राष्ट्रीय सरकार से बातचीत की जाएगी। उधर स्पेन के प्रधानमंत्री ने इस जनमत संग्रह को असंवैधानिक करार दिया और कैटालोनिया की प्रांतीय सरकार के विरुद्ध संविधान के अनुच्छेद 155 का प्रयोग करने की बात कही। स्पेन के संविधान के अनुच्छेद 155 में उल्लेखित है कि यदि कोई स्वायत्तशासी समुदाय अपने संवैधानिक या वैधानिक कर्तव्यों का निर्वहन नहीं करती तो स्पेन की राष्ट्रीय सरकार इस स्थिति से निपटने के लिए आवश्यक कदम उठा सकती है।
इसी आधार पर जब 27 अक्टूबर 2017 को कैटालोनिया की प्रांतीय संसद ने स्वतंत्रता की दिशा में प्रयास किया, तब स्पेन के प्रधानमंत्री ने 28 अक्टूबर को अनुच्छेद 155 का उपयोग करते हुए कैटालोनिया के प्रेसिडेंट को बर्खास्त कर दिया। वहां की संसद को भंग कर दिया गया और कैटालोनिया के शासन को सीधे केंद्रीय नियंत्रण में ले लिया गया। स्पेन के प्रधानमंत्री ने कहा कि 21 दिसंबर को कैटालोनिया में फ्रेश इलेक्शन करवाए जाएंगे। आइए अब हम उन संभावनाओं पर विचार करते हैं जो कैटालोनिया की स्वतंत्रता से जुड़े हैं। यदि संवैधानिक दृष्टिकोण से देखा जाए तो स्पेन का संविधान देश के किसी हिस्से को अलग होने के लिए जनमत संग्रह की अनुमति नहीं देता। हालांकि राष्ट्रों की उत्पत्ति संबंधी अंतर्राष्ट्रीय कानून कुछ शर्तों के साथ तथा कुछ विशेष परिस्थितियों में ऐसा करने की अनुमति देता है। इंडोनेशिया से अलग होकर पूर्वी तिमोर का एक नवीन राष्ट्र बनना तथा सूडान से अलग होकर दक्षिण सूडान का एक स्वतंत्र राष्ट्र के रूप में उभरना इसके कुछ उदाहरण हैं। किंतु कैटालोनिया के संदर्भ में यह संभावना कितनी साकारित होगी, यह भविष्य ही बताएगा। अब सवाल उठता है कि यदि कैटालोनिया स्पेन से अलग हो जाता है तो कैटालोनिया की आर्थिक स्थिति पर इसका क्या असर होगा। यदि कैटालोनिया अलग होता है तो वह यूरोपीय संघ द्वारा प्रदत्त उन व्यापारिक, परिवहन व सीमा शुल्क सुविधाओं से भी वंचित हो जाएगा जो स्पेन के यूरोपीय संघ के सदस्य होने की वजह से उसे मिली हुई है। साथ ही यूरोपीय संघ के सदस्य देशों की जिन कंपनियों का कैटालोनिया की सरकार या कंपनियों के साथ जो भी कॉन्ट्रैक्ट है, वह कैटालोनिया की कानूनी स्थिति बदलते ही निरस्त हो जाएंगी। स्पेन की राष्ट्रीय सरकार का मानना है कि ऐसी स्थिति में कैटालोनिया की अर्थव्यवस्था को 25 से 30 फीसदी की हानि होगी और बेरोजगारी दर भी लगभग दोगुनी हो जाएगी। वर्तमान में यूरोप में दर्जनों ऐसे क्षेत्र हैं जो अपने देश से आज़ादी और स्वायत्तता की मांग जोरों से कर रहे हैं। उदाहरण स्वरूप इटली के वेनेटो तथा लोम्बार्डी क्षेत्र से भी अधिक स्वायत्तता की मांग उठ रही है। इसी तरह उत्तरी आयरलैंड में भी ब्रिटेन से आज़ादी के लिए पिछली सदी के तीसरे दशक से ही आंदोलन हो रहा है। इसी प्रकार का आंदोलन चेक गणराज्य के मोराविया क्षेत्र तथा बेल्जियम के फ्लैंडर्स क्षेत्र के लोग भी कर रहे हैं। यदि कैटालोनिया स्पेन से स्वतंत्र हो जाता है तो इसके कारण यूरोप के अन्य क्षेत्रों में भी आज़ादी या स्वायत्तता के लिए हो रही मांगों को और बल मिलेगा। आइए अब नोट करते हैं आज का सवाल। सवाल है, स्पेन का संवैधानिक संकट क्या है? यह किस तरह यूरोप के अन्य क्षेत्रों में अलगाववादी आंदोलनों को बढ़ावा दे सकता है?